उन्होंने मुझे बताया कि जब आप यहाँ पर आए थे हॉस्पिटल में, तब आपके पैरों पे ना हड्डियाँ थी और ना ही उसके ऊपर स्किन मौजूद थी। गाइस गाइस ये देखिए क्या किया है सौरभ जोशी ने मेरे साथ। गाइस मेरा आधा पैर कट चुका है। उन्होंने बदला लिया है उनके ऊपर वीडियो बनाने का। अरे आप ये भी तो सोचो सौरभ जोशी, मैंने आपके ऊपर जो वीडियोस बनाई है, लोग उन वीडियोस को भूल जाएँगे। लेकिन ये जो आपने मेरे साथ किया है, इसे मैं कैसे भूलूँगी? मेरी फैमिली कैसे भूलेगी? हम नहीं भूल पाएँगे इसको लाइफ टाइम। क्या कर दिया ये सब। नमस्कार दोस्तों। दोस्तों, मैंने अभी अभी आपको बताया कि किस तरीके से I lost my one lakh just because of Saurabh Joshi. So guys आप में से कुछ लोग सोच रहे होंगे कि मैं इतना ज़्यादा श्योरिटी के साथ क्यों यहाँ पे सौरभ जोशी का नाम ले रही हूँ या उनके ऊपर क्यों इल्ज़ाम लगा रही हूँ। सो गाइज़ मैं आपको बता दूँ कि मैंने खुद वहाँ पर जहाँ पर ये सारी चीज़ें हुई थी, ये हादसा हुआ था, वहाँ पर मैंने खुद अपनी आंखों से सौरभ जोशी की थार देखी है। जी हाँ गाइज़ वही थार जो सौरभ जोशी चलाते हैं हाथ छोड़कर, मैंने खुद अपनी आंखों से देखी है। तो उससे ज़्यादा बड़ा सबूत मेरे हिसाब से कुछ यहाँ पर देने की ज़रूरत नहीं है मेरे को। जब मैंने अपनी आंखों से देख लिया, उससे ज़्यादा सबूत मैं क्या दूँ? बट गाइज़ फिर भी आप लोगों के लिए, क्योंकि आपको मेरी बात पे भरोसा नहीं होगा जब तक मैं पूरे सबूत गवाह ना दे दूं, तो इसके लिए मैं इस वीडियो में भी सारे के सारे सबूत और गवाह यहाँ पर आप लोगों के सामने पेश करने वाली हूँ, ताकि आप लोगों को भरोसा हो सके कि मैं बिल्कुल सच बोल रही हूँ। वरना मैं पागल नहीं हूँ कि इस तरीके से आके मैं डायरेक्ट ही इल्जाम लगा दूंगी कि इसके पीछे तो सौरभ जोशी है। डेफिनेटली कुछ वहाँ पे सबूत गवाह मिले हैं जिसके आधार पर मैं बोल रही हूँ कि इन सबके पीछे सौरभ जोशी का हाथ है। सो गाइस अब मैं आपको बता देती हूँ कि एग्जैक्टली क्या हुआ है मेरे साथ और इस तरीके की चीज़ें कैसे हुई। मेरे लिए बहुत मुश्किल है ये वीडियो बनाना, मैं सच बता रही हूँ। उन चीज़ों को दोबारा रिकॉल करना और मेरे दिमाग में आना बहुत डिफिकल्ट है, बट फिर भी मैं पूरी कोशिश कर रही हूँ कि मैं एकदम शांत रहकर ये वीडियो को कंप्लीट कर सकूँ, क्योंकि इस चीज़ के बारे में बोलना भी बहुत ज़रूरी है। अगर मैं नहीं बोलूँगी, कल को किसी और चीज़ के किसी और के साथ ये हुआ, वो कैसे बोलेगा फिर? मेरे अंदर तो इतनी हिम्मत है कि मैं बोल पा रही हूँ, ठीक है। सो गाइज मैं आपको बता दूं कि ये बात ज़्यादा पुरानी नहीं है, ये बात अभी थोड़े समय पहले की है। एक्चुअली अभी थोड़े समय पहले मुझे इंस्टाग्राम से मेरा फर्स्ट पेमेंट रिसीव हुआ था। इंस्टाग्राम पे ज़्यादा जल्दी ना पैसे मिलते नहीं है, तो गाइस जब मेरे को मेरा पहला पेमेंट आया इंस्टाग्राम से तो मुझे बहुत खुशी हुई कि यार चलो इंस्टाग्राम से पैसे मिले हैं। कहीं से भी फर्स्ट पेमेंट आता है, आपको अपनी नौकरी में भी फर्स्ट सैलरी मिलती है तो आपको बहुत खुशी होती है। तो इस तरीके से जब मेरा फर्स्ट पेमेंट आया इंस्टाग्राम से गाइस मुझे बहुत अच्छा लगा, ठीक है। और जब मेरे को इतना खुशी हुआ तो मैंने ये चीज़ अपनी बहन को भी बताई, इस तरीके से पेमेंट आया, तो गाइस उसको भी बहुत खुशी हुई। फिर गाइस हम दोनों ने मिलकर डिसाइड किया कि चल कहीं पे आपस में you know छोटी मोटी पार्टी कर लेते हैं, कुछ खा पी के आते हैं। ये चीज़ मैंने अपनी बहन को बोली कि चल आसपास यहीं कहीं चलते हैं, क्योंकि गाइस हम मिडिल क्लास लोग हैं, हम कोई बहुत ज़्यादा ग्रैंड पार्टी नहीं कर सकते इन चीज़ों के लिए। तो हमने सोचा छोटी मोटी पार्टी करते हैं। मैंने अपनी बहन को बोला कि चल यहीं आसपास कहीं चलते हैं, कुछ खा पी के आते हैं। तो उसने बोला कि ठीक है। उसे भी गाइस मेरी खुशी में वो खुश थी कि हाँ भाई इसको भी you know payment मिला है, तो उसे अच्छा लग रहा था। तो उसने बोला कि ठीक है कहीं चलते हैं। सो गाइस हम दोनों ने मिलकर डिसाइड किया था और हम दोनों जाने लग गए। हमने कोई स्कूटी वगैरह से हम लोग नहीं गए, कोई गाड़ी वगैरह से नहीं गए, क्योंकि हमें पता था भाई पास में जाना है, घर की थोड़ी सी दूर था, तो वहीं पे हम लोग कुछ खाने पीने गए। तो हम लोग ऐसे ही पैदल निकल पड़े, ठीक है। मेरी बहन इस साइड चल रही थी, मैं इस साइड चल रही थी, ठीक है, रोड पे।
सो गाइस जब हम लोग जा रहे थे तो वहाँ पे जब हम गली में पहुँचे, अभी तक हम रेस्टोरेंट नहीं पहुँचे थे, हम जब गली में ही थे, गली में जहाँ पर कभी कोई बड़ी गाड़ियाँ आती ही नहीं है, एकदम शांत वो गली रहती है, क्योंकि वहाँ पे घर घर है ज़्यादा, कोई मेन रोड नहीं है कि भाई वहाँ पे गाड़ियाँ आ रही है तो हम बच के चलेंगे कि भाई गाड़ियाँ ना आ जाए, तो ऐसा कुछ नहीं है, वो एकदम शांत गली वहाँ पर थी और जिस गली से हम गुजर रहे थे बिल्कुल शांत था वहाँ पे माहौल, घर थे इधर उधर और कुछ पेड़ वगैरह थे, तो हम आराम से जा रहे थे अपनी मस्ती में कि इधर तो वैसे भी you know ज़्यादा शोर शराबा होता नहीं है। तो गाइस हम जा रहे थे और उसी टाइम पे मैं जब इस तरफ चल रही थी उसी टाइम पे एक थार आई और वही सेम थार जो कि सौरभ जोशी के पास है, सेम कलर की थार आई वहां पर और उसने मेरे को टक्कर मारी है। ठीक है, उसने मेरे को टक्कर मारी है और जब मेरे को टक्कर लगी है मैं काफ़ी ज़्यादा दूर जाकर गिरी हूँ। टक्कर के बाद मैं बहुत ज़्यादा दूर जाकर गिरी और जब मैं गिर गई तभी भी चैन नहीं आया वहाँ पर। जो थार थी उसके जो ड्राइवर थे उनको तभी भी चैन नहीं आया। जब मैं बहुत ज़्यादा दूर जाकर गिर गई उसके बाद उन्होंने अपनी थार पूरी मेरे पैर पे, जैसे मैं ऐसे गिरी हुई हूँ, ऐसे ऐसे गिरी हुई हूँ, मेरे पैरों के ऊपर से वो अपनी थार लेकर गए हैं। उनके पहिए जो हैं वो बिल्कुल मेरे पैरों, दोनों पैरों के ऊपर से ऐसे गुजरे हैं। आप समझ सकते हैं, मेरे आंखों से लिटरली आंसू आ रहे हैं ये चीज़ बोलते हुए, लेकिन मेरे को बोलना पड़ रहा है यार, ये चीज़ हुई है तो बोलूंगी मैं। मैं इस तरीके से ऐसे जब लेटी हुई थी सड़क पे, मैं थोड़ी बहुत कॉन्शियस थी, ठीक है, उस टाइम मैं अनकॉन्शियस नहीं हुई थी क्योंकि मुझे टक्कर लग के जस्ट मैं गिरी थी। और जब उसके बाद मेरे ऊपर से ये थार गुजरी है उसके बाद पैरों का ये हाल हुआ है, ठीक है। और उसके बाद मैं अनकॉन्शियस हुई हूँ क्योंकि बहुत ज़्यादा खून निकला और बहुत ज़्यादा उस टाइम पेन में थी मैं, जिसकी वजह से मैं वहाँ पे अनकॉन्शियस हो गई थी। बहुत ज़्यादा खुशी की बात यह है कि मेरी बहन को बिल्कुल भी चोट नहीं लगी थी, वो बिल्कुल ठीक थी, उसे बस थोड़ी बहुत टक्कर लगी थी, वो गिर गई और थोड़े बहुत खरोच वगैरह आ गई उसके घुटने पे, अदरवाइज उसको कुछ नहीं हुआ। बट मेरे ऊपर से थार गुजरी तो मुझे पता है कि मैं कितने ज़्यादा पेन में थी। तो बस ये सब चीज़ हुई। उसके बाद जब मैं कॉन्शियस थी तभी मैंने देख लिया था कि वो एक थार है और वो सेम वही थार थी जो सौरभ जोशी के पास है। और उसके बाद वो फरार हो गए, उन्होंने वहाँ पे रुक के देखा भी नहीं कि बंदी की क्या हालत है, ठीक है, जो इतना ज़्यादा ब्लीडिंग हो रही है एटलीस्ट वो रुक के देखे कि क्या है क्या नहीं, उन्होंने कुछ नहीं किया, वो निकल गए वहाँ से, फरार हो गए, ठीक है। तो ये चीज़ हुई थी। उसके बाद गाइस जब मेरी बहन तो उसको थोड़ी बहुत खरोचें आई थी, तो उसके बाद वही मेरे को लेकर गई है हॉस्पिटल में अकेली। वो लड़की, वो भी छोटी ही है, बहुत बड़ी नहीं है, लेकिन वो फिर भी मेरे को संभाल के लेकर गई वहाँ पे। जब हॉस्पिटल लेकर गई उसके बाद मैं बहुत टाइम तक अनकॉन्शियस थी। जब मेरे को हॉस्पिटल लेकर जाया गया बहुत टाइम तक मैं अनकॉन्शियस थी, लेकिन उसके बाद काफ़ी टाइम बाद गाइस मेरे को होश आया। और जब मेरे को होश आया, मैं आपको सच बताऊँ मैंने क्या फील किया, मैंने फील किया कि यार ये क्या है, घुटने के नीचे कुछ मैं फील ही नहीं कर पा रही थी, क्योंकि हमारे पैरों का कुछ वेट होता है ना, तो हम अपनी बॉडी पे उस चीज़ को वेट को महसूस करते हैं। बट वहां पे उस टाइम मेरे को कुछ महसूस नहीं हो रहा था। मैं सोची क्या है, मतलब बहुत हल्का हल्का सा मुझे लग रहा था उस टाइम पे। और उसके बाद लेकिन मुझे पता नहीं चला कि हुआ क्या है। मुझे लगा थोड़ी बहुत चोट लगी होगी, पैर वैर सुन हो गया होगा, जैसे मेरे को लगा कि सुन हो गया होगा इंजेक्शन वगैरह से, बट गाइज ऐसा नहीं था। जब वहाँ पे नर्स आई है, उन्होंने चद्दर हटाया है जो मैंने ढका हुआ था, मतलब ओढ़ा हुआ था, वो जब उन्होंने हटाया है वहां से चद्दर मेरे पैरों पे से, तब मुझे पता चला है कि इस तरीके से I lost my one leg. पूरा जो नी से नीचे का पार्ट है, वो पूरा ही कह सकते हैं कि बॉडी से अलग हो चुका है। और ये किस लिए किस लिए बदला लिया जा रहा है? जस्ट बिकॉज़ मैंने उनके ऊपर एक्सपोज वीडियो बना दी। पूरा यूट्यूब आप सर्च करेंगे ना सौरभ जोशी रोस्ट तो जितने ज़्यादा सौरभ जोशी के चैनल पे वीडियो है ना, उससे ज़्यादा तो रोस्ट वीडियो बना रखी है लोगों ने उनके लिए। अब क्या करें, उनकी हरकतें ही ऐसी हैं। तो इसमें हमारी क्या गलती है? आप अपनी हरकतों को ठीक करो ना, बजाय कि इसकी कि आप इस तरीके से हमसे बदला लो। और ये कौन सा बदला लेने का तरीका है? वीडियो का बदला हो सकता है, आप वीडियो बना दो। वीडियो का बदला हो सकता है, भाई केस कर दो ज़्यादा से ज़्यादा, उससे ज़्यादा क्या? लेकिन इस तरीके से भी लोग बदला लेते हैं यूट्यूब के ऊपर। बड़े लोग हैं भाई, कुछ भी कर सकते हैं सच में। और बहुत ही ज़्यादा कह सकते हैं टेरिबल एक्सपीरियंस था। मैं नहीं चाहूँगी कि कोई भी फील करे इस तरीके का एक्सपीरियंस और मुझे बहुत बुरा लग रहा है ये वीडियो बनाते हुए but still I am trying my best to control my tears वरना फिर लोग बोलेंगे कि ये तो एक्टिंग करती रहती है फेक कहीं की। लोगों को तो मौका चाहिए बोलने का, मेरे मेरे पीछे पड़े रहते हैं लोग, ये तो फेक है फेक है, अपने आप को नहीं देखते हैं, सौरभ जोशी को भी नहीं देखते लोग, मुझे ही कहते हैं। तो हाँ तो गाइज़ ये सारी चीज़ें हुई थी और मैं सच बताऊँ, जब उस नर्स ने मुझे ये बताया ना कि आपका इस तरीके से लेग पूरा कट चुका है नीज के नीचे तक, उन्होंने मुझे बताया कि जब आप यहाँ पर आए थे हॉस्पिटल में, तब आपके पैरों पे ना हड्डियाँ थी और ना ही उसके ऊपर स्किन मौजूद थी। ये चीज़ उन्होंने मुझे बताई है, जिसकी वजह से हमें ये करना पड़ा कि हमें आपका जो थोड़ा बहुत बचा हुआ हिस्सा था वो भी कट करना पड़ा, वरना वो जो इन्फेक्शन था पूरे पैर में फैल जाता। ये चीज़ उन्होंने मुझे बताई है। बहुत उस टाइम जब मैंने सुना, मैं चिल्लाने लगी ज़ोर ज़ोर से। कोई भी चिल्लाता मेरी जगह, कोई भी लड़की होती, कोई भी लड़का होता, चाहे वो कितना ही स्ट्रांग हो, बट वो चिल्लाने लगता। मेरे को बहुत अजीब लग रहा है कि कैसे अब ये लाइफ कटेगी, बहुत लंबी ज़िंदगी है, पता नहीं यार क्या होने वाला है। बट हाँ गाइस, इस वीडियो को यहीं पे एंड करती हूँ। बस आपको बताना चाहती थी और एक चीज़ बोलना चाहूँगी, भाई खुशियों में अपनी बहुत ज़्यादा जल्दी एक्साइटेड नहीं होना चाहिए। मैं एक्साइटेड हो गई थी अपना इंस्टाग्राम का सुन के, शायद कहीं मेरी ही गलती हो कि मैं बीच रोड पे नाच नाच के चल रही हूँ, पता नहीं इसकी गलती थी, बट हाँ ऐसा चीज़ हुआ है और बहुत टेरिबल एक्सपीरियंस है। अभी पूरी लाइफ मेरे आगे ऐसे ही बाकी है, ठीक है। बस यार क्या बोलूँ अब।
गाइस मेरे को वॉशरूम जाना था, मैं वॉशरूम भी नहीं जा पा रही हूँ चल के अपने कटे हुए पैर की वजह से। मेरी बहन मुझे वॉशरूम लेकर गई है। मुझे इतना एम्बेरसमेंट कभी फील नहीं हुआ लाइफ में जितना मुझे अभी फील हो रहा है just because of Saurabh Joshi.